हलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जार हूँ कि यहाँ पर मेरे मुबाइल फॉन के नोटिफिकेशन में एक मुझे नोटिफिकेशन यहाँ पर रिसीव हुआ है और ये प्रॉब्लम आ रही है आपके साथ भी यॉर डेटा इसंट बेकप ठीक है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं यहनी कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं आज की इस वीडियो में पूरी जालकारी मैं आपको देने वाल हूँ सबसे पहले तो आपको करना क्या है कि इस नोटिफिकिशन के उपर आपको टैप करना है तो जैसे आप इस नोटिफिकिशन के उपर आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको आपकी email id यहां पर लिखे हुई दिखाई दे जाएगी तो यहां पर आपको अपती email id यहां पर check खर लेनी है तो यहां पर इसके बाद आपको करना क्या है कि यहां पर आपको जो है यह नीचे की side में turn on का option मिल जाता है यह देख सकते हैं turn on इसे आपको जो है यहाँ पर टैप कर देना है इस तरीके से टैप करेंगे तो यहाँ पर जो है आपका इस तरीके से पेज आ जाएगा बैक अप का ठीक है यह बैक अप का पेज आ चुगा है और यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह बैक अप बाइ गोगल व होता है तो आप इस बटन को on कर लीचेगा ठीक है यह बटन इस तरीक से on होना चाहिए इसके बाद दोस्तों आप नीचे की साइट मेंगे तो यह वाला बटन जो है आपको off बिलेगा बैक अप यूजिंग मुबाइल और तो आप चाहिए तो इसे on कर सकते हैं या तो आप इसे off कर सकते हैं इसको on या off करने की वैसे कोई जरूरत नहीं है अगर आप इसे on कर देंगे तो यहाँ पर आपका जो आपका ये वाला बटन जो आपका on होना जरूरी है जो प्रोब्लम आ रहाता है यूर डेटा इसन्ट ब बैक अप तो वह प्रोब्लम तभी फिक्स होगी जब आप ये वाला option on कर देंगे बैक अप बाय गूगल वन ठीक है और यहाँ पर आपके मोबाइल का मोडल लंबर यहाँ पर लिखावा दिखाए दे जाएगा जैसे कि मेरा यहाँ पर दिखाए दे रहा है मोबाइल का देंगे तो इस तरीके से आप अपनी ये जो notification की problem है इसे आप solve कर सकते है और इसे ओन करना जरूरी है नहीं तो बार बार जो है आपका इस तरीके से आता रहेगा इसे जरूरी भी बिल्कुल भी नहीं है अगर आप चाहे तो इसे off भी करके रख सकते हैं तो दोस्तों आज क इस वीडियो में दिवीजान कर इच्छी लगी हो तो वीडियो की setting का जरूरी यूज़ करके देखेगा और अगर आपको इससे बहतर कोई तरीका पता है तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं और ठीक है तो